Hey Hello everyone, मैं आपके लिए अर्पित आप देख रहे हैं Student Yard, जहां हम आपके लिए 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 आते हैं India's Best Stationery Content Guys, आज हम आपके लिए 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 आगए है 2 fountain pens from Classmate वो है Classmate Octane Fountain Pen and Classmate Smoothie Fountain Pen तो guys, यह दोनों fountain pens under 50 rupees में आपको मिल जाते हैं इसका price is 40 और इसका price is 50 rupees एड आई नो आपके मन में एक चीज आ रही होगी यार वाई अली क्लासमेड बाकी काई सारी ब्रैंड्स है जिनके अंडर 50 रूपीज में फाउंटेन बन मिल जाते हैं तो गाइस डोंट वरी यह इतने सारे फाउंटेन बन हमारे पास हैं देख सकते हैं यह सारे के सारे अंड बेटन को दबा के ग्रे कर दीजिए इसी तरह के और क्लीटी एंड डीटील वीडियो देखने के लिए तो गाइस इस वीडियो को स्टाइक करते हैं तो इस वीडियो हम क्या-क्या बात करने वाले सबसे पहले हम जानेंगे इन दोनों की बिल्ट क्लिटी के बारे में इनको क करेंगे कि काफी सारे टेस्ट है सम्चेक करेंगे स्मूथनेस फिरम का करेंगे हाइलाइट टेस्ट यह नहीं होते हैं इवन देन हम आपको एक बद चेक करके जरूर बता देंगे लास्प में दिखिंगे कि कि overall हमारा final verdict क्या है आपको इन दोनों पैंस में से कौन से पैंट की साथ जाना चाहिए तो सब सब पहले कि अन्बॉक्सिंग कर लेते हैं जिल्दी से तो यह फाइनली गाइस हमारा स्मूदी भी अन्बॉक्स हो चुका है अना तो यह कि दोनों पैंस हमारे पास आ चुके हैं दोनों में आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप से यह दो पैंस है ना इनके साथ हमें दो कॉट्रेज इस मिलती है तो यहां पर गाइस ऑफिन के साथ थोड़ी एक्ट्रा लॉंग का टेज़े से यहां पर आपको पहले पैकेट्स पर दीगई डीटेल्स बता देता हूं तो यहां पर देख सकते हैं गाइस यहां पर पीछे कुछ इंफर्मेशन दी गए ब्लू कला 50 रुपीज ठीक है यहां पर देख लेते हैं गाइस ऑक्टेन की पैकिंग आपके पीछे आपको दिए है एंड जशाओं जारें यहां पर दोनों ही यहां पर दोनों में दिख रहे हैं मुझे यहां पर थोड़ी सी लॉंग काटरेशिगों साफ देख सकते हैं ठीक है यहां पर जो तो डिफ्रेंस है फिजिकल ओवर्विव में आपको बता देता हूँ एक एक करके यहां पर यह जो आपने अपने अपने यूज किया ही होगा जो बॉल जेल पेंस आते हैं सिमिलर बिल्ड कॉलिटी है उपर से और कैप तो लग बग इसका पूरा ही सेम है वैसा कि वैसा प्ला इच्छे से होड़ हो रहा है और यहां पर एक डिफरेंस ही है कि आपको यहां पर जो बॉल जल पॉइंट बिलता उसके जगह आपको एक फाउंटेंट बैंट के भिया पर देखने को मिले जाती है इस टाइप से इसके एक ओवर्विव दे जाता हूँ मैं आपको अब देख लेते हैं सको बंद करते हैं इसकी काउटेजेस में क्या-क्या आया तर इसकी दो कॉट्रिजीस है यह इसके तो यह बहुदा सा पकटने में इसका जो बाड़ी है वह थोड़ा थिक एक कंपेर टू अक्टेन कुछ इस ट्राइब से दिखता है यहां पर में ध्यान से अगर देखें तो आप को देखने को मिल जाएंगे डिखने में कैसे दूनों वह डिफिनितिल यह मैं क्टेस्ट करेंगे Smoothie के अंदर देख लेते हैं क्या है इसको मैं open करता हूँ ओके तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आप इमने cartridge insert कर सकते हैं ठीक है तो यह इसके साथ यह जो cartridge जाती है वो कुछ ऐसी दिखती है यहाँ पर mention है Classmade Smoothie Cartridges ठीक है यह ऐसा mention है इनको आपको यहाँ पर रखना है और आपको प्रेस कर देना है जब तक आपको click sound ना है आप इसको वापिस बन कर सकते हैं इनको भी डाल के हम test करने वाले हैं तो build quality wise अगर मैं देखूं गाई तो यहाँ पर दोनों ही जो pen हमको यहाँ पर देगाए यहाँ पर देख सकते हैं दोनों की build quality मुझे अच्छी लगी है यह जो classmate का जो octane है इसका जो basically grip section है यह थोड़ा सा conventional है हमें जितना इसका जो thickness है जो इसका diameter है वो इतना है कि अब बहुत अच्छे से इसको grip कर सकते हैं अपने हाथों के बीच में जो normal octane है लगबग लगबग होतना ही है उससे हलका सा कमी होगा है उससे जादा नहीं है यहाँ तो अच्छे से grip हो रहा है यहाँ पर जो smoothie है स्मूदी में एक पॉइंट है कि इसका यहाँ पर grip section है comparatively इसका थोड़ा सा diameter जादा है थोड़ा सा यह मोटा है तो अगर आपको थोड़े मोटे पैन मोटे ग्रिफ वाले पैन पकड़ने के आधा है तो definitely एक यह option हो सकता है अगर आपको more conventional grip चाहिए न तो मुझे यहाँ पर octane की grip थोड़ी जादा conventional लगी build quality के अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर देखने में classmate smoothie थोड़ा सा जादा costly pen लगता है as compared to octane दोनों में 10 रुपे का ही difference है and octane की भी build quality बहुत अच्छी है यहाँ पर smooth ही थोड़ा सा up market look मुझे जादा देता हुआ देख रहा है अब देख लेते हैं guys चलने में यह दोनों pens कैसे हैं तो guys इनकी smoothness टेस्ट करने के लिए सबसे पहले हमको connect करने पड़ेगी इन pen की cartridges को इनके अदर तो यह मैंने हाँ पर ले लिए इसको मैंने यहाँ पर प्लेस किया and मैं यहाँ पर इसको प्रेस करता हूँ यह तो guys यहाँ पर हमें click sound आया and यह fit हो गई है अब यहाँ पर guys definitely वो ऐसा लगता है कि जा नहीं लिए बड़ आपको थोड़ा सा इसको strongly hold करना है and इसको सही पर तोड़ा सा हाट दवाना पड़ेगा तब यह जाना start होती है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर इंग फीड में जाना start हो गया है ठीक है तो यहाँ पर फीड में जा रहा है मैं इसको यहाँ बापिस इसको बैल बन कर देता हूं आपको देखना है यहां पर इसको कनेक्ट सही से करना है और आप उसको प्रेस कर देना तो यह आई थिंक फिट हो गई है अच्छे से मुझे लग रहा है डेफिनिटली यह चली गई है इसमें ऐसा मुझे कोई क्लिकिंग साउंड तो नहीं आया पट यह फिट हो गई है ठीक है इसको मैं कनेक्ट कर देता हूं आपके तो यहां पर गाईस दोनों पेंड की कॉटेजेस हैं जो हमने कर ली हैं अब इंसे लिखके देख लेते हैं तो गाईस अब हम इन दोनों ही फा आपके तो गाईस यह वाला जो पैन है कि काफी जादा मतलब डार्क पैने काफी इसका जो निप साइज है वह मैं बोल सकता हूं की मीडियम होगा लग बगहना मीडियम से थोड़ा सा जादा ही है ठीक इस पैसा कुछ मैंशन नहीं है बट यह अच्छा मोटा चल रहा है लो पैन एकदम स्मूध है बढ़िया चल रहा है डाक पैन है काफी मुझे बोलना पड़ेगा इंक काफी डार्क है इसकी कि यहां पर कुछ और भी मैं आपको लिख्या बता देता हूं कि यहां पर काई यह जो नोट्बूक में यूज कर रहा हूं यह 80gsm पेपर हाई कॉलिटी नोट्बूक है न मोटा पेपर इसका फांटेन पैन के लिए जर्रली ऐसे ही यूज की जाती है नोट्बूक इसको मैं आपको नॉर्मल पेपर पर भी लिखके दिखा हूंग कि वह अगर डिफिनिटली मुझे लग रहा है थोड़ी जल्दी घथा मुझे एक्स्राव भी लॉंग भी दी गई क्योंकि इसका बेसीकली जो फ्रोक साइज है वो थोड़ा सथिक है थाना सका स्मज टेस्ट भी मैं आपको करके दिखा देता हूं यहां पे तो मैं लिखता हूं अगर डिफिनिटली तुरंत फिरता हूं तो यह स्मज हो ही जाता है ना फांटेन में तो स्मज होते हैं इसको देखते हैं थोड़ टाइम देखते हैं ड्राय होने के लिए लग बहुत पांस सेकेंड ठीक है एक दो तीन चार पांट छे साथ आट नो दस दस सेकंड जे दी ह हैं इसको जादे दी हैं फिर भी यह हलका सा समज हो ही रहा है ठीक है तो थोड़ा जादा टाइम प्री सूखने के लिए अब गई हम ले ले लेते हैं हमारा दूसरा फांटेन विच इस स्मूधी तो यहां पर आप देख सकते हैं आज चुका है हमारे पास हमारा समूधी इस अब इसमूधी का क्या है गाई जहां पर स्मूधी थोड़ा सा फाइन फ्रोक है तो इसका जो पॉइंड है मुझे लग फाइन लग रहा है इसका पॉइंड ना जादा मोटा ना जादा पतला है पॉइंड फाइव एम तक आप इसको बोल सकते हैं और लिपता हूं यह इतन और प्राइमरी को बस इसमें एक ही चीज मुझे लग रही है स्मूधी में कि इसकी बॉड़ी जो है इसका जो ग्रिप सेक्शन है वो थोड़ा सा थिक है तो अगर आपको थिक पैन पसंद है तो तो डेफिनिटली यह बहुत एक अच्छा उप्शन मन रहा है आपके लिए अगर आपको थोड़े से पतली बॉड़ी वाले पतली ग्रिप वाले पैन पसंद देना तो मुझे वहां पर ऑक्टेन ज्यादा कमफर्टेबल लगा पकड़ने में हाई क्वालिटी वीडियो से ओके तो गाई इसका यूनिफॉर्म श्रोक मुझे थोड़ा ज्यादा लगा एस कंपेड़ टू के पस्कंपेड़ टू फांटेन आपको कर करके दिखा देता हूं यहां लिख तो तुरूंत करता हूं तो डफिनिट्लिकी इस मज़ हुआ है पर आक्टेन से कम समझ हुआ है वदला अक्टेन 10 सेकेंड में जितना समझ वह ता उससे भी कम ही इसमझ वह इसको थोड़ टाइन देते हैं समझ के लिए लिखते हैं समझ एक दो तीन चार पांच छे साथ इतने में भी साथ सेकिंड नहीं हो तो वाइस रिलेटिवली यह थोड़ा सा ज्यादा समझ प्रूफ है थो अपर आप देखें कि आपके तो यहां पर देखेंगे तो यह कि और जो ऑक्तेन हैं ऑक्तेन फोड़ से जाता ठीक का है एंड यहां पर ज्मूदी है वो थोड़ा सा ना मैं क्या बोलूर ज़ालोर स्टों हमको मिल रहा है ह। कुछ लिख के रखा हुआ है तो यहां पे इसको उपन कर लेते हैं तो यहां पर आप देख पारे होंगे कि सबसे उपर मैंने लिखा है क्लास्मिट स्मूदी से तो आपको यहां देख रहा होगा कि जो स्ट्रोक है वो काफी यूनिफॉर्म गए हुए और ज्यादा डाक नही देखें गाइस तो आप देख सकते हैं कि फोड़ा सा ज्यादा थिक है तो अगर आपको थोड़ा मोटा पैंट पसंद है थो देफिनिटली गाइस एक आपके लिए उप्शन हो सकता अगर आपको ज्यादा जैसे बींग टीचर अगर मैं एक सजेशन दू किया मुझे कौन स कि ले लिए यह पी प्रोफेशनल फांटेन पैंन है और यहां पर देख सकते हैं लेकिन इसका प्राइज बहुत जादा गई जिसका प्राइज हो जाता है और फिफ्टीन रूपीस तो उसमें तो आप बहुत सारे पैंट करीड लेंगे यह वाले तो यहां पर आप देख सक है इन दोनों ही पैन में ना तो किसी भी टाइक भी लीडिंग मुझे देखने को मिली और ना सी थू है ना आपको इंक दिखेगी भी नहीं पस यहां पर आप कंपेर करें तो स्मूदी से हलिकासा जादा आपको यहां पर ऑक्टेन का सी थू दिख जाता है पर वह इतना नेग स्टेबलो बॉस की तरब से जो मिनी है लेटर साते हैं काफी क्यूट अन्बॉक्स कर लेता है जल्ली से इनका भी में रिविव आपके लिए आ जाओंगा तो एक हाइलाइटर मैंने ले लिया है यहां पर और यहां से भी एक हाइलेटर निकाल लेते हैं हाज़ा की तरफ से रहा है तो यहां से मैंने यह औरंज Bless good यहां पर तो यहां पर में लिखता हूँ लास मेट स्मूधी ठीक है यह नहीं लिखा ख्लास मेट स्मूधी एंड अब मैं यूज्ट करने आला हूँ हॉजव का हाइलाइटर तो यह स्ट्राइप को कुछ हाइलाइटर आप देख सकते हैं काफि अच्छा लगता है मुझे सब्सक्राइप एंड इससे हाइलाइट करते हैं तो डेफिशी डी घॉटा सा हाथ स्मेरिंग आ रही है बढब देख सकते हैं थोड़ा सा लाइटर के मैं फश्क्राइग इंप और यहां पर इक सा मार्क आ गया है तो डेफिनिटी इन पर हाइलेटर अगर आप करेंगे तो क्योंकि यह फाउंडेंट बैंस भी है तो थोड़ा सा दफ हो जाता है इनको है ना बाकि अगर आप प्रॉपर ड्राय होने के बाद करते हैं तो फिर भी इन कितनी स्मच स्मेरिंग जो है आपको देखने को नहीं मिलती है यहां पर मैं एक बार और टेस्ट करके देख लेता हूं मैं हेलो तो यहां पर गाईज मैंने लिया है हमारा स्टेबिलो बॉस का हाइलाइट है इसको खोल लेता हूं मैं ओके ड्राइब कर दिया है मैंने इसको परपल कलर से हाइलाइट करते है तो यहां बे आप देख पा रहे हैं कि हलका सा यह फैला है जादा नहीं है फांटेट बेंस होते भी नहीं है थो इसनी कोई बादे बात निए वह वह हाईलेटर प्रूफ नहीं होते हैं ठीक है क् spend थे गाइस हमारा October 20 से महलेकल अफेड़ इसका कर लेते हैं हमारा उदाधर का फीलैटर इस इसकोच सब्सक्राइब करते इसको डियॉफ Chelsea उपर को battle स्वेकल मुझे लगा था चाहिए ओडर्न कालिकन without आप गया है है ना तो यह डेफिनेटली हाइलाइट अप्रूफ यह तो बिल्कुल भी नहीं है एंड ऑक्टेन को थोड़ा सुखने का डाइम देते हैं कोई भी बीबाऊंटेन पैन की टेस्ट आमें करना नहीं चीए था वैसा पर फिर भी आपको पूने करके दिखा दिया है कि इनपे आप हाइलाइटर यूस जनरली नहीं कर सकते हैं अगर आप यूस करते भी हैं तो आप वैक्स हाइलाइटर की तरफ जा सकते हैं उन में आपको smudge देखने को थोड़ा सा कम मिलेगा नॉर्मल हाइड्राइटर्स में जो लिक्विड बीस हाइड्राइटर्स है उन में स्मझ यह होते ही है और होंगे तो आप गाइस हम करने वाले हैं का वाटर प्रूफिंग टेश्व वैसे यह फांटेन पैन है तो यह वाट दोनों पैन से और इस पेपर को डिप करके देखेंगे तो मैं लिक देता हूं हेलो नीचे है हमारा ओक्टीन तो हलो आपको बीनी करना चाहिए तो यहां पर हमने बहुत छोटा से नोट लिया है इसको मम डिप करने वाले और देखने वाले पहले हम ड्राइवने का टाइम देते हैं यहां तो आप देख सकते हैं दोनों ही पैंट बहुत अच्छी से ड्राइव हो चुक है ठीक इनको डिप करते हैं और इसको मैं फोल्ड कर देता हूं हलका साइस साइच से तो आप देख पारे होंगे एंग गया पेपर पानी के अंदर तो मैंने इननों बहुत और देख देखें क्या होता है एय्यास आप लोगों को दिख रहा होगा क्या होने वाला है ठीक है टाप फोकस इसकरते हैं तॉद्ध यहां पर देख सकते हैं कि इंका क्या हल है थोड़ा ओड़ उसम्मार्ण करते हैं आप मेंसे कई लोगों ने कहा था कि करके दिखा ना तो डेफिनिटली हमारे सब्सक्राइबर्स की रिक्वेस्ट को जरूर मानते हैं तो आपको इन दोनों पैंस में से कौन सा पैंस लेना चाहिए गई तो दोनों पैंस की कुछ बाते मैं आपको बता देता हूं ऑक्टेन में क्या था गाई इस ऑक्टेन की जो ग्रिप है पकड़ने में जो फील आता है वह स्मूदी से मुझे थोड़ा साथा बैटर लगा थोड़ा ट्रेडिशनल इसका थिकनेस है तो काफी अच्छे से ग्रिप हो रहा है बट यह पैंन का जो स्ट्रोक है वो थोड़ा सा थोड़ा साथा मोटा है थोड़ साथा डाक पैन है तो अगर आप नॉर्मल पीपर पे लिखते हैं तो थोड़ा यूनीफॉरमिटी मुझे में कम लगती है लिखने में मुझे उत्ताई यूनीफोर्म नहीं लग रहा है ये बट वहीं पेर आगर आप डाइरी वगरा की तो smoothie में build quality काफ अच्छी दिखता बहुत अच्छा है बट यहां पर जो इसका grip है अगर आपको पतले गृप वाले pen परसे नहीं तो थोड़ा सा आपको यह वाला जो गृप सेक्शन है थोड़ा मोटा जादा लग सकता है है ना मुझे भी लगा है अगर आपको थिक pen पसंद है तो definitely कोई फिर नो-brainer है या आप इसके साथ जा सकते हैं बट अगर आपको थोड़ा बेटर ग्रिप चाहिए तो वहां पर दिक्कत है दूसरा इसका पॉजिटिव पॉइंट यह है कि इसका जो stroke width है वो बहुत uniform है मुझे लिखने में overall मैंने एक page लिखा मैंने आपको दिखाया अभी वह बहुत uniform मुझको लगा है ना तो काफी uniform strokes है थोड़ा सा light as compared to octane but मुझे overall जो इससे लिखा हुआ जो text है वह ज्यादा स्मूधी इसका मतब यह नहीं कि अप्टेन नहीं लेना चाहिए बट जैसे आपने देखा ओक्टेन का स्ट्रोक थोड़ा सा ज्यादा मोटा है students के लिए आए गया सुसको करना थोड़ा difficult हो सकता है ठीक है तो क्या यहीं सजेशन इनके कोई competitors भी हैं क्या बिल्कुल competitors हैं जैसे मैंने आपको वीडियो की स्टाइटिंग में ही बताया था वापिस बता देता हूं गाइस कि हमाएं पास इतने सारे fountain pen से आप यहां पर देख सकते हैं यह सारे fountain pen under 50 रूपीज क्या है तो मैं अभी आपको यह बोलना चाहूंगा कि इन दोनों fountain pen से एक pen choose करने से पहले आप हमारे एंडर 50 रूपीज का जो हम नेक्स वीडियो लेकर आने वाले हैं वो जरूर देख लें क्योंकि मुझे डेफिनिटली ऐसा लग रहा है कि इन में कोई ऐसा pen होगा जो इन दोनों pen से better choice हो सकता है और अगर उनमें भी यह pen winner रहते हैं तो information related to unboxing products reviews काफी सारी चीज़ हम Instagram पे upload करते हैं जो YouTube पे आपको उतना देखने को नहीं मिलता है तो definitely guys Instagram पे follow करना तो बनता है इस वीडियो के लिए इतना ही guys मैं आपको मिलने वाला हूं next वीडियो में किसके साथ इस mega comparison के साथ जो आपने यहाँ पे देख लिया है ठीक है तो चैनल को guys यहाँ पे subscribe करना ना भूले यहाँ पे जो आपको click here का बटन देख रहा है उसको